Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys यहाँ पर Hathway केबल्स के रिजल्ट्स आ चुके हैं, वो बिल्कुल धमाकेदार रिजल्ट्स हम इन्हें कह सकते हैं, क्योंकि गाइस अगर देखा जाए तो Hathway केबल में काफ़ी बड़ी तेज़ी की यहाँ पर संभावना हमें दिख रही थी और बिल्कुल बड़ी तेज़ी आ सकती है। और काफ़ी दिन पहले से ही हम इसे बोल रहे हैं, मैंने कल भी बोला था कि आप बिल्कुल इससे खरीद सकते हो, बिल्कुल ये स्टॉक बढ़ सकता है। और देखा जाए गाइस एफआई ने भी अपनी होल्डिंग यहाँ पर बढ़ा दी और पहले ही मैंने बोला था खरीद लो खरीद लो, और जिन लोगों ने यहाँ पर नहीं खरीदा होंगे काफ़ी पछता रहे होंगे क्योंकि कल इसमें बड़ी रैली आ सकती है। तो Hathway केबल्स के बारे में काफ़ी कुछ बातें करेंगे, इसके चार्ट्स को समझेंगे, क्या रिजल्ट्स आए हैं रिजल्ट्स को समझेंगे और देखेंगे क्या एफआई ने अपनी सही में होल्डिंग बढ़ाई है। तो हाँ बिल्कुल गाइस वो भी हम देखने वाले हैं। तो गाइस Hathway केबल को लेके काफ़ी कुछ बातें होने वाली इस वीडियो में, तो गाइस वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि ये वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो काफ़ी बड़ा आपको लॉस हो सकता है, क्योंकि Hathway केबल एक इंपॉर्टेंट कंपनी यहाँ पर बन चुका है और बिल्कुल काफ़ी सस्ते में मिल रहा है। मुकेश अंबानी का स्टॉक है और बिल्कुल तगड़े रिटर्न देने वाला है। सो गाइस यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करूँ, वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और गाइस अभी तक आपने इंट्राडे के कॉल्स और न्यूज़ के लिए हमारे telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पर इंट्राडे कॉल्स और न्यूज़ प्रोवाइड मैं करते रहता हूँ। तो चलते हैं सीधा इसके रिजल्ट्स पे। तो गाइस आ गए हैं हम Hathway के रिजल्ट्स के ऊपर और यहाँ पर गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं इसके क्या नेट प्रॉफिट रहे हैं। तो नेट प्रॉफिट को अगर देखा जाए यहाँ पर क्या नेट प्रॉफिट है तो ईयर ऑन ईयर बेसिस के हिसाब से तो बिल्कुल ये भले ही डाउन दिख रहे हो, यहाँ पर 33 करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट हुआ है और 46% डाउन है। बट अगर देखें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के ऊपर बिल्कुल इसने धमाका कर दिया है, लगभग 79% तक की यहाँ पर स्टॉक में एक बढ़त हमें देखने को मिल रही है, बिल्कुल नेट प्रॉफिट में बढ़त है। बट अगर गाइस अगर देखा जाए तो कंपनी ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे एक साल पहले की बात काफ़ी पुरानी हो जाती, क्योंकि कब तब कंपनी तो लॉस में ही चल रही थी, बट क्योंकि और तब कोविड के काफ़ी ज़्यादा केसेस थे और इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया जा रहा था, तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे तो ये डाउन ही रहेगा। But quarter on quarter basis के ऊपर अगर रिजल्ट्स को देखें तो बिल्कुल आप यहाँ पर समझ सकते हो कि जो यहाँ पर नेट प्रॉफिट बढ़ा है, यहाँ पर 79% क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बेसिस के ऊपर बढ़ा है। और गाइस वही अगर देखा जाए इसका रेवेन्यू क्या है, रेवेन्यू बिल्कुल अपसाइड की ओर है। तो यहाँ पर कंपनी का जो रेवेन्यू है बिल्कुल तगड़ा है, 3% अप गया है लगभग 455 करोड़। और ईयर ऑन ईयर की बेसिस के हिसाब से भी और देखा जाए तो यहाँ पर और जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बेसिस पे भी अगर देखो तो बिल्कुल अप है, माई 2% तक यहाँ पर आपको अप की ओर की देखने को मिल जाएगा। वही गाइस अगर बात करें यहाँ पर एबिटा यहाँ पर डाउन है, यहाँ पर लगभग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सेवनटीन परसेंट डाउन है। तो जैसे कि मैंने बोला गाइस नेट प्रॉफिट के टाइम कंपनी एक साल पहले तो डाउन में ही दिखेंगी, क्योंकि तब कंपनी ज़्यादा ग्रोथ में नहीं थी। बट अभी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अभी करंट की अगर बात, बात करूँ तो चौदह परसेंट अप है। तो मतलब इसका मतलब कंपनी अब बिल्कुल रिकवर करने की कोशिश कर रही है। और गाइस वही अगर देखा जाए तो इसके मार्जिन क्या है स्टॉक के, तो twenty two point forty three percent यहाँ पर है। और बिल्कुल यहाँ पर पहले यहाँ पर कितना था ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, बिल्कुल यहाँ पर 27 परसेंट था और देखा जाए क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो 19.9 परसेंट है। तो ऑलमोस्ट गाइस अगर देखा जाए तो नेट प्रॉफिट अगर देखें तो यहाँ पर रिजल्ट्स इसके देखे जाए तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भले ही यहाँ पर नेट प्रॉफिट डाउन हो, विप्टा डाउन हो, बट रेवेन्यू अगर देखें तो अप साइड की ओर है। तो गाइस वही मैं कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे अप है, क्योंकि कंपनी करंट में क्या काम है कर रही है वो हमें देखा जाता है, बाद में क्या करती थी पहले इसका क्या था वो नहीं देखा जाता, हमें आगे बढ़ना है। और बिल्कुल यहाँ पर अब कंपनी बिल्कुल स्टेबल है तो बिल्कुल ये आगे बढ़ सकते हैं। सो गाइस बढ़ते अब आगे। सो जो यहाँ पर जो होल्डिंग है, जो होल्डिंग है यहाँ पर बिल्कुल आप देख सकते हो एफआई की होल्डिंग यहाँ पर बड़ी है, लगभग आप देख सकते हो और दिसंबर में तो 6.59 परसेंट के हिसाब से यहाँ पर बढ़ रही है होल्डिंग। और सितंबर 2021 में कितनी थी यहाँ पर आप देख सकते हो 6.29 परसेंट और जून 2021 में 5.84 परसेंट थी और मार्च 2021 में यहाँ पर 3.28 परसेंट थी और देखा जाए दिसंबर 2020 में 2.4 परसेंट यहाँ पर थी। तो भाई यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पिछले महीनों से ज़्यादा बेहतर इसने दिसंबर में एफआई ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है 6.59 परसेंट तक, तो बिल्कुल होल्डिंग बढ़ी। अब बात करेंगे गाइस चार्ट की, तो उससे पहले देख लेते हैं इसका करंट प्राइस कहाँ पर इसने क्लोजिंग दी है वो देख लेते हैं। सो गाइस यहाँ पर हम आ गए हैं Hathway cable and Datacom limited के ऊपर और यहाँ पर आप देख सकते हो 23.25 रुपीज़ पे स्टॉक ने दी है क्लोजिंग और 0.10 अब रुपीज़ तक स्टॉक बढ़ा है और 0.43 परसेंट के हिसाब से एक तेज़ी का माहौल हमें देखने को मिल रहा है गाइस। और वही गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर से स्टॉक नीचे आता, फिर काफ़ी साइडवेज चला, फिर फाइनली यहाँ पर ब्रेकआउट दिया था, मैंने तभी बोल दिया था यहाँ पर बाय करने के लिए। और देखा जाए ये तो फेल ब्रेकआउट है गाइस, ऐसे मत ध्यान मत देना क्योंकि यहाँ पर अगर देखो साइडवेज है, ब्रेकआउट मिला है, बिल्कुल जा रहा है ऊपर की ओर। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर अगर ये बिल्कुल ऊपर की ओर जाएगा और ऊपर के लेवल्स यहाँ पर अचीव हो सकते हैं। और गाइस वही अगर देखो तो यहाँ पर एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न भी यहाँ पर बनता हुआ दिख रहा है और बिल्कुल यहाँ से अगर साइडवेज जाके बड़ा ब्रेकआउट मिला तो 72 का टारगेट इजी तरीके से यहाँ पर अचीव हो सकता है क्योंकि 72 के टारगेट से ही ये नीचे आना स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ पर चार्ट्स को हमने देख लिया गया और अगर देखा जाए पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर तो 20 पैसे तक स्टॉक बढ़ा है zero point eighty seven percent के हिसाब से। और देखा गया गाइस यहाँ पर अगर देखो वन मंथ के टाइम फ्रेम पर क्या हमें देखने को मिला है, तीन रुपये जीरो पाँच पैसे का यहाँ पर अगर देखो ट्रेड वैल्यू है। और देखा जाए यहाँ पर और सॉरी गाइस यहाँ पर प्राइस है कितना बड़ा, तीन रुपये जीरो पाँच पैसे और पंद्रह पॉइंट दस परसेंट तक स्टॉक में तेज़ी है। और छः महीने के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में क्या हमें देखने को मिल रहा है, तीन रुपये पचास पैसे तक स्टॉक गिरा है thirteen point zero five eighty eight percent के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखें तो क्या आज हुआ था स्टॉक में, तो तेईस रुपये तीस पैसे पे हुआ था ओपन, हाई लगाया था इसने तेईस रुपये पैंसठ पैसे का और लो लगाया था तेईस रुपये बीस पैसे का। मार्केट कैप है four point eleven thousand crore का, बिल्कुल इसे एक मिड कैप स्टॉक बनाता है। पी रेशियो है ट्वेंटी पॉइंट ट्वेंटी फाइव का आसपास का।
वही गाइस अगर देखें इसका 52 वीक्स का हाई क्या है तो चौंतीस रुपये अस्सी पैसे का है, बिल्कुल इसे ब्रेक कर सकता है और उन्नीस रुपये साठ पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। वही अब बात कर ले अगर रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स की, तो रेजिस्टेंस लेवल को अगर देखो तो यहाँ पर तेईस रुपये अट्ठावन पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है और सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल चौबीस रुपये जीरो दो पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल चौबीस रुपये अट्ठाईस पैसे का दिखाई दे रहा है। वही गाइस सपोर्ट लेवल भी अगर देखोगे तो यहाँ पर बाईस रुपये अट्ठासी पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल बाईस रुपये बासठ पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल बाईस रुपये अठारह पैसे का दिख जाएगा। वही अब बात करें अगर प्राइस परफॉर्मेंस की, तो प्राइस परफॉर्मेंस अपसाइड डाउन्स काफ़ी ज़्यादा इसमें है। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर पिछले साल ये काफ़ी ज़्यादा माइनस में था क्योंकि इसके रिजल्ट्स अच्छे नहीं थे। वही गाइस मैंने जैसे कि मैंने बोला तो यहाँ पर minus twenty five point sixty percent तक के रिजल्ट्स यहाँ पर, यहाँ पर जो आज का प्राइस परफॉर्मेंस है डाउन है। और वन ईयर का अगर देखो तो minus thirty two point fifty one percent है माइनस में है और ईयर ऑन हाफ का अगर देखो six point sixteen percent plus में है और थ्री मंथ्स का देखो minus thirteen point forty one percent जो है वो बिल्कुल माइनस में दिखाई दे देगा। और गाइस वही अगर मैं बोलूँ यहाँ पर वन मंथ का क्या एवरेज रहा है तो यहाँ पर ten point seventy one percent plus में रहा है और वन वीक का एवरेज भी three point thirty three percent plus में दिख जाएगा। सो गाइस अब बात कर लेते हैं ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरी डिलीवरी की। तो आज की अगर बात करूँ तो 86 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को यहाँ पर मिल गया गाइस। एस्टरडे की अगर बात करें 81 लाख का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू, एस्टरडे आने में बात करो फ्राइडे के दिन 81 लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू था और 37 लाख का था कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक के एवरेज में वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और 49 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में 55 लाख का ट्रेड वैल्यू और 24 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो गाइस यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज क्या है हमने दोनों ही यहाँ पर डिस्कस कर लिए हैं। अब बात करते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े क्या कहते हैं, यहाँ पर बिल्कुल 93% जो लोग हैं वो यहाँ पर कह रहे हैं बाय के लिए, बाय कॉल दिया जा रहा है 93% लोगों की ओर से और कहा जा रहा है सेल करने के लिए कितने लोगों की ओर से, बिल्कुल यहाँ पर सेलिंग के लिए भी कहा जा रहा है सेव यहाँ पर सेवन परसेंट लोगों की ओर से। तो गैस यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के जो आंकड़े आपको मैंने बताए वो भी बिल्कुल पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। और गैस वहीं अब बात करेंगे अब क्या कुछ इसका रेवेन्यूज़ गेन किया है। तो रेवेन्यूज़ अगर देखो तो यहाँ पर रेवेन्यू तगड़ा है, 1731 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू इसने गेन किया था 2021 में और उसके बाद का जो रेवेन्यू है 2020 का वो इसने गेन किया था सत्रह करोड़ का जो रेवेन्यू है वो उसने गेन किया था 2020 में, और 2019 का जो रेवेन्यू है वो देखा जाए पंद्रह सौ अट्ठावन करोड़ के आसपास यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है गाइस। और बिल्कुल 2018 का रेवेन्यू भी यहाँ पर 1534 करोड़ है और 2017 का रेवेन्यू 1344 करोड़ के आसपास देखने को मिल जाएगा। वही गाइस अब बात कर ले अगर नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट में काफ़ी पहले डाउन था फिर अप आया, तो वही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ गाइस। अगर देखो तो यहाँ पर 2017 की ही हम बात कर लेते हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर डाउन आपको दिखेगा जो इसका नेट प्रॉफिट है लगभग एक सौ माइनस एक सौ छियानवे करोड़, और 2018 का अगर देखें तो यहाँ पर माइनस एक सौ छियालीस करोड़ के आसपास है नीचे की ओर आपको देखने को मिल जाएगा। और 2019 का जो यहाँ पर नेट प्रॉफिट है और 2019 में एक सौ चौरानवे करोड़ माइनस में था, 2020 में प्लस आया लगभग बहत्तर करोड़ तक अच्छा खासा इसने और नेट प्रॉफिट कमा के दिया है। और 2021 में भी ये प्लस में ही है एक सौ अठहत्तर करोड़। तो मैं यहाँ पर वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ गाइस कि यहाँ पर जो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस के हिसाब से जो इसके नेट प्रॉफिट है वो डाउन है, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बेसिस पे अप है। तो यही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये कभी भी इसमें एक बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। सो गाइस वही अगर देखें प्रमोटर्स की होल्डिंग क्या है तो 75% की है, डीआईएस की होल्डिंग 6.59% की और सॉरी एफआईएस की होल्डिंग है 6.59%, डीआईएस की है 4.77%, और पब्लिक होल्डिंग है 13.63 और देखा जाए अदर्स की बात करूँ तो यहाँ पर 0.01% की होल्डिंग दिख जाएंगी। सो गाइस वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.